तो बही यहां पर मिले पास एक ऐसा यंद्र आचुका है जिसके तूरू आपकी सिर्ण नौल स्मार्ट चीज को अगर पर स्मार्ट बानाना चाहते हूँ तो नौल स्मार्ट चीज को आपको स्मार्ट तरीके से बेचने की जोरुत नहीं इसके बदले आपको एक छोल्टा सा smart device खरिएना है जो आपके not smart system को smart system बना सके. फिलाल यहाँ पर हम बात करने वाले हैं smart devices के बारे में और basically यह है smart plug जो की विपरो की तरब से आया है मेरे पास और इसकी हम करने वाले unboxing. तो यहाँ smart plug की बात करें तो देखो यहाँ पर दो सेंपल है मेरे पास दोनों विपरो की तरब से है एक है 16 ampere का एक है 10 ampere का अब डिपेंड करता है कि आप किस लूज के लिए लेना चाहते हो मतलब आपको लाइट लूज है TV वगरा चलाना है तो 10 ampere का चालजर वगरा के लि यहाँ पर देखो तो यहाँ पर देखो आपको smart plug लिखा हुआ 16 ampere का यहाँ पर ब्रैंडिंग किया हुआ है इस विपरो की ब्रैंडिंग है यहाँ पर लिखा हुआ कि कौन सा वाइफाइ सपोर्ट करता है 24 GHz तो चलो यह तो सब में होता है यह प्लग के रिजानिंग है कि कुछ ऐसा दिखेगा प्लग इसों smart feature क्या होंगे तो वो सारी details है यहाँ पर कि आप अपने phone और electrical appliance control कर सकते हो यहाँ पर schedule कर सकते हो कि कब बंद करना है कब चालू करना है और उसके बाद यहाँ पर energy consumption जो है वो भी आप monitor कर सकते हो कि आपने जो इस plug के अगल device लगाया और यहाँ पर आपको बागी details मिल जाती है कि इसका voltage range क्या है और इसका price क्या है manufacturing क्या है और यह सब चलो उसके बात करें 10 ampere वाले के तो same voice जारी चीज़े यहाँ पर है कुछ भी अलग नहीं है मतलब 10 ampere 16 ampere दोनों box की जो branding है जो details है वो बिलकुल same to same मिलती है अब यहाँ पर open कर लेते हैं के करके दोनों box को सबसे उपर आपका smart plug आ जाता है इसको निकाल के रखते हैं side में और यहाँ पर आपका यह holder था जिसमें रखा हुआ था और इसके अंदर एक छोटा सा मुझे कुछ information के book जैसे चीज़ देख रही है तो यह इस plug के बार में सारी details है कि इस को भी खोल लेते हैं इसको अगर हम खोलते हैं तो सेम वह जारी चीज़े हैं यह निकल गया अपना प्लग अब भई यह होगे आपके पास दो प्लग 16 एंपियर का 10 एंपियर का बात करें smart plug के तो विप्रो की ब्राइंडिंग है और को स्विच मिल जाता है बेसिकली यही स् लगे हुए यह पीछे से आया हुआ है और इसके अलबब कोई ब्राइंडिंग नहीं है यहां पर देखो साफ साफ लिखा हुआ है कि स्मार्ट प्लग है और जो इसकी बात करें हम क्वालिटी के तो क्वालिटी का भी अच्छी है यह ग्लोसिव फिनिश आ जाता है और यह जो मैटल है इसका यह भी काफी अच्छा है और तो कुछ निया यहां पर एक लॉक है जो इसको उपन करता है और इसके अलावा कुछ निया सेम चीज़ अगर हम देखें दस एंपियर के अंदर भी तो वही चीज मिलती है विपलो की ब्रैंडिंग और यह हो गया लॉक प्ल तरीके से करता है तो देखो आपको करना क्या है वहां बिल्कुल मैच हो पि और रहily है तो यह यहां पर इन पूट निया अब्ण देखा रहाए कि बही यहां पर पावर आचुका है, आपका स्मार्ट प्ल Beef मेर में शायद आपको एहां अब क्लिER दीख रहा है आपको बात नहीं हो रहा है मतलब कि यह किसी वाइफाइस को सवाइब रहा है अब किसी भाइब को उसको पांच सेकिन तक प्रेश करके रखनें सब्सक्राइब लू लाइक जल गई अगर मैं इसको करता हूँ ओफ तो यहां पर हो गया बंद है आप देखो जो प्लग है वो एक्स्टेंशन बोल्ट में है और प्लग के अंदर मेरा अलाउट लगा हुआ है तो अगर आपको चेक करना है तो यहां से मैं सिंपली इसको अन करूंगा और फि सब्सक्राइब करते हैं अगर आप चाहिए करना चाहते हो तो गो और फिर बताओ कैसा लगा कमेंट करके तो इस वीडियो के यहां पर करते हैं आगे मिलते हैं नई वीडियो में तब तक के लिए बबाए